नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
मुंबई में पेट्रोल 102, डीजल चौरानवे रुपए के पार। मानसून के समय से पहले दस्तक से बड़ी छाता इंडस्ट्री की उम्मीदें। 1500 करोड़ रुपए का है छाता इंडस्ट्री का आकार।
दुनिया की अन्य प्रमुख मुद्राओं की तुलना में डॉलर में रही मजबूती से अंतरबैंकिंग मुद्रा बाजार में रुपया शुक्रवार को एक पैसे कमजोर हुआ और कारोबार की समाप्ति पर एक डॉलर तिहत्तर दशमलव शून्य सात रुपए का बिका।
भारतीय मुद्रा चार दिन में 27 पैसे लुढ़क चुकी है। पिछले कारोबारी दिवस यह 9 पैसे की गिरावट के साथ तिहत्तर दशमलव शून्य छह रुपये प्रति डॉलर पर बंद हुई थी। घरेलू शेयर बाजार में तेजी के दम पर रुपया आज 9 पैसे की मजबूती के साथ बहत्तर दशमलव सत्तानवे रुपये प्रति डॉलर पर खुला और बहत्तर दशमलव बयानवे रुपये प्रति डॉलर तक मजबूत हुआ। दुनिया की अन्य प्रमुख मुद्राओं के बास्केट में डॉलर सूचकांक में रही मजबूती से इसके बाद रुपया कमजोर पड़ गया और तिहत्तर दशमलव शून्य नौ रुपये प्रति डॉलर तक उतर गया। अंत में गुरुवार के मुकाबले एक पैसे टूटकर तिहत्तर दशमलव शून्य सात रुपये प्रति डॉलर पर बंद हुआ। Bureau report, BCN news.
विदेशों में पीली धातु में रही नरमी से घरेलू स्तर पर भी शुक्रवार को सोने का भाव टूट गया, वहीं चांदी की चमक बढ़ गई।
एमसीएक्स वायदा बाजार में सोना छियासी रुपए यानी शून्य दशमलव सत्रह प्रतिशत टूटकर उनपचास हजार एक सौ बारह रुपए प्रति दस ग्राम रह गया। सोना मिनी भी सत्तर रुपए की गिरावट के साथ अड़तालीस हजार नौ सौ पाँच रुपए प्रति दस ग्राम पर रहा। चांदी तीन सौ इक्यावन रुपए यानी शून्य दशमलव उनपचास प्रतिशत की बढ़त में बहत्तर हजार तीन सौ पचास रुपए प्रति किलोग्राम के भाव बिकी। चांदी मिनी भी तीन सौ इक्यावन रुपए चमक कर बहत्तर हजार तीन सौ सत्तर रुपए प्रति किलोग्राम बोली गई। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना हाजिर नौ दशमलव बीस डॉलर लुढ़क कर एक हजार आठ सौ उनबे दशमलव पैंतीस डॉलर प्रति औंस पर आ गया। अगस्त का अमेरिकी सोना वायदा भी दो दशमलव सात डॉलर फिसल कर एक हजार आठ सौ तिरानवे दशमलव अस्सी डॉलर प्रति औंस बोला गया। चांदी विदेशों में भी मजबूत हुई है। चांदी हाजिर शून्य दशमलव दस डॉलर चढ़कर अट्ठाईस दशमलव शून्य सात डॉलर प्रति औंस के भाव बिकी। Bureau report, BCN news.
Petrol diesel के दाम एक दिन स्थिर रहने के बाद शुक्रवार को फिर बढ़कर नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गए। देश के चार बड़े महानगरों में आज पेट्रोल उनतीस पैसे तक और डीजल तीस पैसे तक महंगा हुआ।
इसमें मुंबई में पहली बार पेट्रोल एक सौ दो रुपए और डीजल चौरानवे रुपए के पार पहुंच गया। चेन्नई में पेट्रोल पहली बार सत्तानवे रुपए से ऊपर निकल गया। अग्रणी तेल विपणन कंपनी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के अनुसार राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में पेट्रोल उनतीस पैसे महंगा होकर पंचानवे दशमलव पचासी रुपए और डीजल अट्ठाईस पैसे महंगा होकर छियासी दशमलव पचात्तर रुपए प्रति लीटर हो गया। गत चार मई से अब तक 22 दिन पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ाए गए हैं, जबकि शेष 17 दिन कीमतों में कोई बदलाव नहीं किया गया है। इस दौरान दिल्ली में पेट्रोल पाँच दशमलव पैंतालीस रुपए तथा डीजल छह दशमलव शून्य दो रुपए महंगा हो चुका है। मुंबई में पेट्रोल में 28 पैसे और डीजल में 30 पैसे की बढ़ोतरी की गई। इसके साथ ही पेट्रोल की कीमत एक सौ दो दशमलव शून्य चार रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव पंद्रह रुपए प्रति लीटर के पार निकल गई। Bureau report, BCN news.
इस साल देश में मानसून के एक हफ्ता पहले आमद दर्ज कराने से छाता इंडस्ट्री की उम्मीदें बढ़ गई है। इससे अच्छा कारोबार होने की उम्मीद है। पिछले साल लॉकडाउन के चलते छाता उद्योग का कारोबार बुरी तरह प्रभावित हुआ था।
ट्रांसपोर्ट की दिक्कत और बाजार बंद होने से करीब सत्तर फीसदी माल गोदामों में ही पड़ा रह गया था। ऑल इंडिया अम्ब्रेला फेडरेशन के एग्जीक्यूटिव बॉडी मेंबर इन्होंने बताया कि कारखानों में तैयार माल मार्च अप्रैल के दौरान रिटेल मार्केट में भेजा जाता है ताकि मानसून आने से पहले छाते ग्राहकों तक पहुंच सके। पिछले साल उत्पादन तो नियमित तरीके से हुआ, लेकिन अचानक कोरोना महामारी आ गई। मार्च के आखिरी हफ्ते से देशव्यापी लॉकडाउन लग गया, दुकानें ट्रांसपोर्ट बंद थी। इससे जहां माल दुकानों तक नहीं पहुंचा, वहीं छातों को डिमांड भी नहीं थी। पूरा सीजन फेल गया। सत्तर प्रतिशत माल गोदामों में पड़ा रहा। इसे देखते हुए इस बार केवल दस प्रतिशत छातों का उत्पादन हुआ है। मार्च, अप्रैल और मई के महीने तो लॉकडाउन में गए। अब अनलॉक हो रहा है, सब कुछ सामान्य रहा तो अटका हुआ माल निकल जाएगा। इस साल कच्चे माल की लागत पंद्रह प्रतिशत तक बढ़ी है, लेकिन छातों के दाम बढ़ने की उम्मीद नहीं है। इसका कारण यह है कि इस साल उद्यमियों ने सिर्फ दस प्रतिशत ही उत्पादन किया है। शेष माल का उत्पादन पिछले साल कम कीमत पर हुआ था। कारोबारी कम मार्जिन पर कारोबार करते हुए पिछले साल के बचे स्टॉक को निकालना चाहते हैं। छाता इंडस्ट्री का 80 परसेंट कारोबार जून से अक्टूबर के बीच दक्षिण पश्चिम मानसून पर निर्भर होता है। अक्टूबर दिसंबर में पूर्व पश्चिम मानसून के दौरान तमिलनाडु और गुवाहाटी में 20 प्रतिशत छाते बिकते हैं। अनलॉक के साथ छाता इंडस्ट्री को 90 से 100 प्रतिशत तक कारोबार होने की उम्मीद है। Bureau report, BCN news.
भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने गुरुवार को एटीएम के जरिए होने वाले हर वित्तीय लेन देन पर इंटरचेंज फीस को पंद्रह रुपए से बढ़ाकर सत्रह रुपए करने का ऐलान किया है। एटीएम निकासी शुल्क की की गई बढ़ोतरी एक जनवरी 2022 से लागू होगी, यानी नए साल के पहली तारीख से आपको अधिक शुल्क का भुगतान करना होगा।
इसी के साथ आरबीआई ने किसी भी बैंक के ग्राहकों को हर महीने मिलने वाले मुफ्त एटीएम निकासी के बाद ग्राहकों पर लगने वाले शुल्क की अधिकतम सीमा बीस रुपए से बढ़ाकर इक्कीस रुपए करने का भी ऐलान किया है। बैंक ग्राहकों को हर महीने एटीएम से पांच बार मुफ्त नकद निकासी की सुविधा अभी देते हैं। रिजर्व बैंक ने कहा है कि पिछली बार अगस्त 2012 में एटीएम इंटरचेंज फीस में बदलाव किया था। वहीं ग्राहकों पर लागू शुल्क में अगस्त 2014 में संशोधन किया गया था। ऐसे में समिति की सिफारिशों की पड़ताल के बाद इंटरचेंज फीस और कस्टमर शुल्क बढ़ाने का फैसला लिया गया है। आरबीआई ने बताया कि बैंकों व एटीएम ऑपरेटर्स पर पड़ने वाली एटीएम डिप्लॉयमेंट लागत और रखरखाव खर्च के साथ सभी हितधारकों व उपभोक्ताओं की सहूलियत को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है। केंद्रीय बैंक ने गैर वित्तीय लेन देन के शुल्क को पाँच रुपए से बढ़ाकर छह रुपए कर दिया है, जो अगस्त 2021 से प्रभावी हो जाएगा। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
मुंबई में पेट्रोल 102, डीजल चौरानवे रुपए के पार। मानसून के समय से पहले दस्तक से बढ़ी छाता इंडस्ट्री की उम्मीदें। 1500 करोड़ रुपए का है छाता इंडस्ट्री का आकार।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN News. नमस्कार।